Hello friends, welcome back to lovely की रसोई स्वादिष्ट व्यंजन। फ्रेंड, आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही यूनिक नाश्ता, जो कि बहुत कम समय में इसको हम बना सकते हैं। सुबह का ब्रेकफास्ट हो या शाम की चाय, आप कभी भी इसको ले सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो इधर मैंने बॉयल लिया है, इसमें डाल देते हैं एक कप हम रवा सूजी। तो आप क्वांटिटी अपने हिसाब से ले सकते हैं, कम ज़्यादा। और इसमें डाल देते हैं हम पानी। तो पानी डाल के इसको हम भिगो के रख देंगे ताकि अच्छे से ये रवा फूल जाए हमारा। और इसको पंद्रह मिनट के लिए फ्रेंड हम छोड़ देंगे। और इधर पंद्रह मिनट हो चुके थे, तो चलिए हम इसको छान लेते हैं ताकि जितना भी एक्स्ट्रा पानी है सभी इसका निकल जाए। हमारे चैनल पर पहले से काफ़ी नाश्ते अपलोड हैं और वो भी मैंने रवा सूजी से बनाए हुए हैं, तो आप एक बार जाके देख सकते हैं। तो बहुत ही इजी बनने वाले नाश्ते हैं सभी। इधर मैंने छान लिया है और छान के इसको अच्छे से इसी तरह से हम छोड़ देते हैं ताकि जितना भी एक्स्ट्रा पानी है निकल जाएगा। और इधर एक मसाला हम तैयार करेंगे। तो सबसे पहले मैंने धनिया ले लिया है, उसके बाद ले लेते हैं ग्रेट किया हुआ नारियल। आप जो पानी वाला नारियल आता है वो ले सकते हैं। और उसके बाद डाल देते हैं दो चम्मच ये भुनी हुई चने की दाल, तो ये ईजिली मार्केट में मिल जाती है। और चार मैंने लिया है हरी मिर्ची, थोड़ा सा जीरा, और अब ले लेते हैं नमक। तो आधा चम्मच इसमें हम नमक डालेंगे। तो नमक से क्या होता है, मसाले हमारे काफ़ी अच्छे से पिस जाते हैं। तो चलिए अब इसको दरदरा सा हम पीस लेते हैं। तो इधर ये मसाला बनकर रखे हमारा तैयार हो गया फ्रेंड। और इसको रख देते हैं हम साइड में। तो चलिए इधर ले लेते हैं हम कढ़ाई। तो कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दिया है और इसमें जितना मैंने सूजी रवा लिया था एक कप, तो एक ही कप इसमें हम पानी डालेंगे, क्योंकि जस्ट वैसे डबल पड़ता है अगर डो बनाना है तो। मैंने पहले से फुला के उसको रख लिया था। तो पानी गर्म होते ही इसमें जो मसाला मैंने बनाया था वो डाल दिया और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद जो मैंने रवा सूजी को भिगो के रखा है उसको डाल देते हैं। और डालने के बाद इसको हम मिक्स करेंगे अच्छे से, ताकि जो मसाला है अच्छे से रवा सूजी में मिल जाए। और ये बढ़िया सा डो बना करके हम तैयार करेंगे इसका। तो इसी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे और मिलाते जाएंगे और हम पकाते जाएंगे इसको। तो जैसे ये पकता जाएगा तो ये अपने खुद ही थिक होता जाएगा, तो आप देख सकते हैं। और ये काफ़ी देखिए थिक हो गया है, इस तरह से ये डो बना है। और इसमें ले लेते हैं हम दो आलू। तो मैंने ये आलू मसाला बना के तैयार किया था, उस मसाले को मैंने डाल दिया। आप चाहें तो एक आलू ऐसे ही बॉईल किया हुआ इसमें डाल सकते, ज़रूरी नहीं कि इसमें मसाला ही डालना है आपको। तो मेरे पास मसाले वाला आलू था, मैंने वही डाल दिया है। और इधर मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया इसको। और मिक्स करने के बाद फ्रेंड इसको हम कुछ देर रख देते हैं। तो इसको कवर करके हम छोड़ देते हैं पंद्रह मिनट के लिए। तो इधर पंद्रह मिनट हो गए थे और डो हमारा ठंडा भी हो गया था, तो मैंने दूसरे बाउल में इसको निकाल लिया है। तो चलिए फ्रेंड इसमें डाल देते हैं कुछ हम मसाले। तो सबसे पहले मैंने चिली फ्लेक्स लिया है, मोटी कुटी हुई लाल मिर्ची। उसके बाद आधा चम्मच ले लेते हैं काली मिर्ची का पाउडर।
अब जाएगी थोड़ी सी हींग। उसके बाद डाल देते हैं नमक। तो मसाले आप अपने हिसाब से इसमें ले सकते हैं, जितना भी तीखा और फीका आपको बनाना है। तो अब ये मसाले हम अच्छे से इस डो में मिक्स कर लेते हैं। तो जिस तरह से हम लोग आटा लगाते हैं, सेम उसी तरह से ये बन करके तैयार हुआ है। तो ये मसाले हमारे काफ़ी अच्छे से इसमें मिक्स हो गए हैं। तो चलिए अब नाश्ते को हम बनाना शुरू करते हैं। तो जिस तरह से हम लोग रोटी पराठे की लोई लेते हैं, उसी तरह से हम लोई ले लेते हैं। तो थोड़ी सी बड़ी हमको लेना है और लेके इसको गोल गोल करके अच्छे से हम बना लेंगे। तो एक एक लोई आप बनाएँ, बना के इकट्ठा ना रखें। तो एक लोई मैंने बना करके फ्रेंड तैयार कर ली है। तो चलिए अब इसको हम नाश्ता बनाते हैं। तो चलिए इधर मैं बेलूँगी इसको। तो सेम जैसा हम लोग पूड़ी बनाते हैं उसी तरह से इसे रोटी बनाते हैं, उसी तरह से इसको बेलना है। तो मैंने थोड़ा थोड़ा ऑयल लगा लिया है और इसको बहुत ही आसानी से बेलें आराम से, मतलब बहुत ज़्यादा ताकत लगा के इसको नहीं बेलना है। तो मोट थोड़ा सा मोटा ही रखना है इसको, ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो इधर हमारा ये बेल के देखिए तैयार हो गया फ्रेंड। और ये मैंने गिलास ले लिया है नॉर्मल साइज़ का। तो इसी से हम नाश्ते बनाएंगे, तो ताकि नाश्ते हमारे एक साइज़ के सभी बने। ऐसे हम बेल के पूरी तरह से बना सकते हैं, लेकिन वो कुछ भी कितना भी करो लेकिन बड़ा छोटा हो जाता है। तो इस तरह से सभी नाश्ते हम काटेंगे, तो आप देख सकते हो। तो बहुत ज़्यादा मैंने पतला नहीं बनाया है और इसी तरह से सारे नाश्ते हम काट लेंगे। तो बहुत ही ईजिली बन करके तैयार होता है ये नाश्ता। और इस डो को आप बना के फ्रीज में रख सकते हैं, तो ये ख़राब नहीं होता है। तो देखिए मैंने सभी काट लिया, जितना भी एक्स्ट्रा डो था सब हटा देते हैं हम इसको, और अगली लोई बनाएंगे तो उसमें इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये चलिए थाली में निकाल लेते हैं और बाकी बचा हुआ डो है उससे भी इसी तरह से नाश्ते सभी बना करके तैयार कर लेंगे। तो इधर ये नाश्ता हमारा बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए अब बारी आती है इसको फ्राई करने की। अब इधर मैंने ऑयल रख लिया था पहले से गर्म होने, ताकि हमें थोड़ा सा मतलब हाई टेम्परेचर ऑयल चाहिए है, बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए। हल्के गर्म तेल में आप इसको ना डालें, नहीं तो ये टूट भी सकते हैं। तो तेल हमारा काफ़ी अच्छे से गर्म हो गया है और चलिए अब इस नाश्ते को हम डालना शुरू करते हैं। तो जिस तरह से पूड़ी तलते हैं उसी तरह से हम इसको तलेंगे। थोड़ा सा इसको क्रंची बनाना है। तो देखिए फूलने लगा है, तो फूलते जब नीचे से गोल्डन हो जाएगा तभी इसको हम पलटेंगे, पहले इसको बिल्कुल मत पलटिएगा और बहुत ज़्यादा इसमें करछी चलाने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए नीचे से गोल्डन होने लगा है, तो मैंने सभी नाश्ते को पलट दिया है। तो इसी तरह से हम उलट पलट के इसको अच्छा ग्राउंड गोल्डन होने तक हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए कलर कितना प्यारा आया है, बहुत ही टेस्टी भी बना है। अब ले लेते हैं हम ये झारा, तो इसी में हम इसको निकाल लेते हैं। तो जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है सभी हमारे पैन में चला जाएगा। तो इधर मैंने ले लिया है, तो आप इसकी आवाज़ भी सुन सकते हैं, काफ़ी क्रंची बन करके तैयार हुआ है। तो चलिए अब इसको हम निकाल लेते हैं प्लेट में।
तो देखिए मैंने निकाल लिया और बाकी नाश्ते भी इसी तरह से हम बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, सभी नाश्ते हमारे बन करके तैयार हो गए हैं। तो बहुत ही टेस्टी एंड क्रंची नाश्ते बने हैं। और इसको मैंने टमाटो केचप और ग्रीन चिली सॉस के साथ मैंने इसको सर्व किया है। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं, आप ज़रूर बनाएँ इसको। और फ्रेंड जो भी चैनल पर न्यू हैं और पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और बगल में छोटा सा बेल आइकन है उसको प्रेस करना ना भूलें फ्रेंड, ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye friend, thanks for watching.